दोस्तों अभी आपको दिखाऊंगा मैं किस तरह से लोकल पैराग्लाइडिंग होती है। जस्ट मेरे सामने पैराग्लाइडिंग जो लोकल लेवल पे करते हैं, ग्राउंड लेवल पे, उसको दिखाऊंगा। देखिए कुछ इस तरह से पहले ये टीम इस तरह से पाँच सात बंदे होते हैं। देखिए जैसे ये पर देखिए दोस्तों Khajjiar का व्यू मैं आपको पहले पूरा व्यू दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह का व्यू है Khajjiar का। और आज काफ़ी अच्छा मौसम है, तो धूप के होने के कारण और भी क्लैरिटी दिखाई दे रही है Khajjiar की। तो ये जो नीचे यहाँ गाड़ियाँ पार्किंग होती है जो आप नीचे देख रहे हैं, और पार्किंग की जो फ़ीस है Khajjiar से एक किलोमीटर पीछे एक टोल बैरियर आता है, वहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की जो पर्ची है वो वहीं पे काट दी जाती है, जिसमें पार्किंग भी इंक्लूड है। तो ये व्यू देख रही हैं आप Khajjiar का, तो काफ़ी अच्छी जगह है chamba में। ये chamba का जो मेन स्टेशन है वहाँ से कोई बीस किलोमीटर की दूरी पे ये Khajjiar स्टेशन है और इस एरिया को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एरिया क्षेत्र घोषित किया गया है। तो काफ़ी अच्छा जगह है chamba में। अगर आप chamba आते हो तो Khajjiar और dalhousie आप आ, देखना ना भूलें, क्योंकि काफ़ी बढ़िया जगह है। और इस जगह का नाम miniswizterland भी है, क्योंकि कोई फॉरेनर आया था इधर तो इस जगह को उसने miniswizterland कहा था, क्योंकि दिखाई देता है ये Khajjiar. तो देख सकते हैं ये रेस्ट हाउस है और यहाँ ठहरने की व्यवस्था भी होती है। तो आप देख सकते हैं लोग एंजॉय करने के लिए या घूमने के लिए जो भी आते हैं यहाँ पे इस तरह से बैठे होते हैं और आप देख सकते हैं Khajjiar में काफ़ी ज़्यादा देवदार के पेड़ है और यहाँ में एक झील है और अभी आप झील को देख रहे हैं जो बीच में ये दिखाई दे रही है झील है ये। और इस झील में काफ़ी ज़्यादा मछलियाँ हैं और अभी इसकी सफाई का काम भी चला हुआ है। आप देख सकते हैं कुछ लोग इस झील से गाद वगैरह निकाल रहे हैं।
तो इस झील के साथ में ही एक मैदान है जहाँ तो देखिए मैगी बनने को तैयार है। और ये भाई साहब हमारे, तो मैगी खाने के लिए हम इन भाई साहब के पास आए हैं। तो देखिए मैगी हमारी तैयार हो रही है खाने के लिए, थोड़ा सा वेट करेंगे। क्या नाम है भाई साहब, क्या नाम है आपका?
चंद शर्मा जी।
तो दोस्तों भूख लगी थी तो मैगी का ऑर्डर दिया था। मैगी और चाय खा रहा हूँ और इस मैगी का अपना ही मज़ा है। तो आइए और मैगी का टेस्ट लीजिए, इसका अपना ही मज़ा है। Khajjiar में क्या है कि यहाँ पे मैगी शॉप बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हर कोई फास्ट फूड खाना चाहता है। तो मैगी एक ऐसी आइटम है जो जल्दी बन जाती है और इसका खाने का अपना टेस्ट है। तो कर रहे हैं एंजॉय चाय के साथ। तो Khajjiar में घुड़सवारी भी होती है, तो यहाँ पे हॉर्स राइडिंग के लिए अगर आप हॉर्स राइडिंग पसंद करते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कुछ इस तरह के हॉर्स है Khajjiar में। और ये स्थान है जहाँ पे घोड़े अक्सर खड़े होते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं जो Khajjiar का मैदान है वहाँ पे आ गया हूँ और आपको अभी ले जाने वाला हूँ झील की तरफ और झील का व्यू आपको दिखाऊंगा और हो सके तो अगर मछलियाँ दिखे तो वो भी ज़रूर दिखाऊंगा। तो बने रहे vlogs में। अभी आपको लेके चलूँगा झील की तरफ, तो बने रहें। देखिए दोस्तों, मैं झील के बिल्कुल पास आ रहा हूँ। तो जो झील से गाद वगैरह निकाली जाती है वो साइड में कुछ इस तरह से रख दी जाती है। बाद में फिर इसको यहाँ से उठा दिया जाता है और गाड़ी में ले जाके कहीं दूर फेंक दिया जाता है। तो फ़िलहाल झील की सफाई का काम चला हुआ है और बीच में आप देख सकते हैं, देखिए ये यहाँ पे नाव है, लिखा हुआ है यहाँ पे कुछ, feeding of fish in the lake is completely prohibited, मतलब मछलियों को हम दाना वगैरह नहीं डाल सकते यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये गाद निकाली जाती है। ये ये गाद है। गाद मतलब एक मिट्टी होती है जो पानी को आगे नहीं जाने देती है, तो उसको निकालने का काम चला हुआ अभी। देखिए ये जो नाव है, वहाँ नाव में ये मिट्टी लेके आ रहे हैं और यहाँ पे ये फेंक रहे हैं। तो झील के किनारे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से बैठने के लिए रेन शेल्टर जैसे बनाए गए हैं।
अगर आप देख पा रहे हैं तो ये बीच में जो पानी सर्कुलेट हो रहा है तो ये मछलियां हैं और आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा मछलियां हैं इस झील में। अगर यहाँ कुछ फेंकेंगे तो काफ़ी ज़्यादा मछलियाँ आपको दिख जाएगी, बट यहाँ खाने के लिए मना करा हुआ है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने। तो अगर आप हरकत देख रहे हैं पानी में तो ये सारी फिशेज है। और ये झील का व्यू बिल्कुल जो रेन शेल्टर है वहाँ से लिया गया है। देखिए कुछ यहाँ पे लिखा है जय खजीना। खजीना क्या है, यहाँ का काफ़ी फेमस और प्रसिद्ध मंदिर है Khajjiar का, वहाँ लेके जाऊँगा मैं अभी आपको। तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, इसमें ये लिखा गया है कि ये जो झील है इसमें कुछ ऐसे गंदगी ना डालें, थूक वगैरह इत्यादि ना करें, पेशाब इत्यादि ना करेंगे, क्योंकि इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी गई है। झील का व्यू और आप देख रहे हैं Khajjiar का ये नज़ारा जो कि बहुत ही प्यारा। Khajjiar को विजिट करें क्योंकि काफ़ी अवेसम लुक और काफ़ी अच्छा यहाँ का मौसम है, ना इतनी गर्मी है ना इतनी ठंडी है। तो गर्मियों में तो काफ़ी ज़्यादा लोग आते हैं और सर्दियों में भी काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ आते हैं स्नो देखने के लिए। तो काफ़ी अच्छा यहाँ का व्यू है। तो अभी आपको मैं थोड़ा और व्यू यहाँ के दिखाऊंगा, तो बने रहें वीडियो में।
तो देखिए एक भाई साहब, छोटा भाई मिला है हमारा। क्या नाम है भाई साहब आपका?
मुन्ना।
मुन्ना।
हाँ जी।
मुन्ना, ये क्या लिया हुआ आपने?
रैपिड।
ओके, रैबिट लिया हुआ है।
हाँ जी।
तो पहले मैं दिखा लूँ दोस्तों आपको कितना सुंदर रैबिट है। और ये देखिए हमारा भाई मुन्ना। मुन्ना भाई, हाँ, मेरा एक यूट्यूब चैनल है, वीडियो देखना होगा तो मेरा चैनल है SHOW OF EVERYTHING, उसको सब्सक्राइब कर लेना और उसको अपना वीडियो देख लेना उसमें अपने चैनल में, ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी।
और देखिए दोस्तों, ये पीछे भी इस लड़के ने एक रैबिट लिया हुआ है और तो आपको दिखा सकते हैं कि देखिए दोस्तों, अगर आप फैमिली के साथ आते हो तो बच्चों को झूलने के लिए यहाँ पे झूले भी मिल जाएंगे और एंजॉय करने का पूरा यहाँ ऑल इन वन सॉल्यूशन है Khajjiar में। तो जो फैमिली पर्सन आते हैं, अपने बच्चों को लेके आते हैं, तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये झूले भी मिल जाएंगे मस्ती करने के लिए बच्चों के लिए। और अभी मैं आपको ले जाने वाला हूँ खज्जी नाग मंदिर, जो कि काफ़ी प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण मंदिर है यहाँ का। और आप देख सकते हैं Khajjiar का पूरा व्यू यहाँ से।